नमस्कार रविगे, ओम, ओम आज इस प्रिंदावन के पावण धर्ती पर आप से योग के बारे में कुछ बातें करने का मौका मिला तो हम चाहते हैं कि कुछ आप अपने बारे मैं ऐसे चीजयों बताएं जो इस जो योग के माधियम से आप अपना प्रचार प्रशार या उसको दिखाना जाह रहED जो समाज में सेवा करना जाह रहED उसमें आपका क्या बेशिक आपका क्या थॉट है देखिए सबसे बेशिक थॉट की जहां तक योग से संदर्वित है योग में मैं चाहता हूँ कि जिस प्रकार से आयूरवेद या एलोपेथी या इंगलिस दवा जो भी प्रकरन है उनमें जो व्यक्ति जूज रहे हैं अधि से अधिक आपका परिवार का जो बजट है 50% से उपर कहीं न कहीं दवा में जाता है तो मेरा योग से एक ही है कि व्यायाम एक्सरसाइज और योग जो कहिए योग के माधियम से मैं इस प्रकार से जोड़ना चाहता हूँ कि कम से कम परिवार का पैसा खर्च हो स्वास्थ के उपर और वो केवल सवाल ही नहीं आत्म निरभर्मने योग के माधियम से बहुत सुंदर जैसा आपका विचार है तो मुझे लग रहा है कि योग के माधियम से अगर हम लोग समाद सिवा के नाम पे अगर कुछ ऐसा करने की कोशिश करें तो आपका पूरा-पूरा योगद को हम लोगों को मिलना चाहिए कि किस तरह से हम लोगों को आप इस योग के प्रकिलिया में आगे बरहने में आप अपना योग-दान देंगे देखिए जहां तक योग से संदर्वीत मैं मिठलांचल के लिए बहुत गर्व की बात है और भारत के लिए ही क्योंकि जब ये विश्व किर्तिमान बना शिर्षासन का जैसे आप जानते हैं तो हम अभी आएंगे उस पर कि वह हमारा एक अलग जीज होगा कि जी बिलकुल को हम चाहेंगे कि उस सम्मान के लिए हार्भी बद्हाईदूं पूरे मिठलांचल के तरफ से आपको हार्भी बद्हाईद है ठीक है कि ये बहुत एक मिठलांचल के दर्थि के लिए बहुत योग कर सकूं तो एक माध्यम है वो कोई है तो जिसमें पैसा बिल्कुल नहीं लगता है और व्यक्ति को स्वस्थ सम्रिद्ध सात्विक और मैं हर एक परिपेक्ष में उसको समाज में एक मजबूत प्रतिष्ठा के रूप में खरा कर सकता हूं वो योग है जो व्यक्ति को कि आदमी योग को हमारे समाज में अभी भी वो प्रतिष्ठा नहीं दे पा रहे हैं ठीक है क्योंकि उसको एक कड़ी के रूप में अपने स्वास्त को लेके या कि हमको कैसे बैनिक जो हमारा क्रिया कलाब है उसमें उस चीज़ को वो नहीं समाबेश कर पा रहे हैं इसमें कैसे हूं चीजों को गरीब से गरीब अभी भी लोग समझ रहे है क्या कि योग अमीर के लिए है ठीक है गरीब के लिए एकसरसाइज हो गया उसक्सराइज को योग में पढ़नत करना है इसमें आप कैसे इस चीज़ को एक दूसरे को बिलकुल सही बात है बहुत ऐसे व्यक जो इस प्रकार के हैं योग हर एक धर्मों के शभी धर्मों के व्यक्तियों को विकास के लिए सोचता है योग प्रशनल हिंदू धर्म का है ऐसा नहीं कह सकते हैं हां हिंदू धर्म इसके प्रणेता है लेकिन ये किसी धर्म के बंधन में नहीं है और धर्म वही है जो धारन कर करने का है अगर आतंकवाद बनना अच्छी बात है तो वो धारन करना चाहिए लेकिन वो अगर बुड़ी बात है तो हमें नहीं धारन करना चाहिए वो गलत है हम जानते हैं तो आतंकवाद नहीं बनना चाहिए यह सिंपल सी बात है यह ना मुश्लिम कहता है कि बनो और ना हि यह धर्म परिवर्तन भी नहीं हुआ तो फिर तो फिर आप क्यों नहीं करेंगे योग और अगर आप यही मन है कि अगर आप पैसा दले करके तो आप गरीब बवर्ट यह पैसा लेकिन आप मैं कहूंगा कि आप लोग या आप जैसे जो हमारे न्यूज प्रेमी भाई हैं जो भी हमारे मीडिया पर्शन है उनसे मैं अन्रोद करूंगा कि अधिक से अधिक योग के प्रती जाग रुकता फेलाना है तो योग करें बिल्कुल बस आज यह स्वभाग्य मिला कि आप से योग जो मतलब इनको हम योगी कहते हैं और यह क्रिश्नाश्मी कल होने बाला है तो क्रिश्न के धर्ती पे ब्रिंदावन में हम प्रेम मंदेड जो यह आस्था का प्रतीख है उसके सामने हम लोग एक बारतालाप कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि आपने जो योग को अपना चीवन दर्शन चुना और जो आपको आज ख्याती मिली है सुनके मैं अपने समस्त द कि मैं आपको वो पुड़ासकार देना चाहता हूं भारतवर्स नहीं पूरे बिसु के तरफ से क्योंकि मैं भी उस बिसु का एक छोटा सा आत्मा हूं बिल्कुल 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 हम चाह रहे हैं कि आपको जो ग्रिश बुक ऑफ वर्ल्ड रिकर्ड आपने सिर्सासन म मुकाम पाया इसके पीछे आप तक क्या समर्पन था आप उसको कैसे हम लोगों के मादा हम लोगों तक लेकर आएंगे अहां जहां तक है गोल्डेन बुक की जो बात है कि विश्व ब्यापी अस्तर पर हुआ तो इसमें किस प्रकार से हम लेकर करके आएंगे अब जब की प्रेरना नहीं होता और यह सद्वुध ही अगर माता पिता की नहीं होता पाती एक महौल जो मेंटेन है मितलांचल का या पूरे भारत का तो उसमें मुझे था कि कुछ अलग करना है जब भारत विश्व गुरू बन सकता है तो क्यो ना विश्व अस्तरिये काम किया जा स लेकिन वह काम मेरा नहीं है आप सब का है जहां तक बात है कि इस से फायदा क्या होने वाला है तो बिश्व अस्तर पर पर जो अभी फ्रेम गया है तो उसमें भारत का गया है रवी झाका नहीं गया यह भारत का यह यह आपकी महानता और आपकी उन सोचों को दर्साठा है म कि जो अपने आपको इस तरह से किसी भी चीजों को देखता है अगर ऐसा कोई योगी अपने सब्सक्राइब करता है तो बिल्कुल मैं कोची-कोची अभार करना चाहूंगा क्योंकि सभी का हमारे जो श्वामी जी है परमपुज स्वामी रामदेव जी तो उनका भी काफी अस यानि फीजकल हमारा क्या एनल्मेंट है मेरा सरीर में क्या गतिविधी हमारे ब्रेन में हो रही है सिर्शासन करने में तो यह सब पूरे टीम आये थे और वो किया था दो दिन तीन दिन तक चला उसके बाद फिर यह फाइनली हुआ कि एक इस जुन को आप करेंगे तो यह अ मेरा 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 में मोटो यह है और उसलिए मैं जितना मैं थोड़ा बहुत आपके बारे में जानता हूं तो जिग्यासा रहती है कि कोई आदमी देड़ घंटा दो घंटा तक सिर्शासन जबकि मेड़कल साइंस कहता है क्या कि आप ती मिनट से ज्यादा नहीं कर सकते हैं त इसके बाद मैंने आपका कुछ फेस्बूल, कुछ वाटसाप, कुछ आपकी क्रिया कलाब तो आप आगे के लिए बहुत बड़ा आपका वीजन है कि आप पानी में सिर्शासन करेंगे क्या मैंने सही सुना है इसके बारे मैं आपको क्या कुछ नहीं वैसे इसको अभी प्र करने कि हम योग से कैसे आगे बर सकते हैं तो इसलिए मैं बिल्कुल आपने सही सुना है आज इस मैं पूरे प्रकरण में पूरे ही दिल से लगा हुआ हूँ और योग मैं आज से नहीं करता हूँ योग मुझे मालूम ही नहीं था कि इसे योग कहते हैं हमें नहीं यह मालू तो वहां पर सुभा से ही अगर कोई आठ साल का बच्चा है यह आठ साल नौ साल से बच्चे लोग पो ले जाता था उनको दौराना और उनके लिए मैं जो मैं कमाता था प्रेस्टनली उसमें से मैं सेर करको उन लोगों को बताता था कि सब्दा हमें एक दिन पिकनिक होगा च देता था चाड़ वजे ही 16-17 भीसिल में सारे लड़के को ड्रेस दिया था गाउं में और वो चाड़ वजे ही भीसिल लगा देते थे सभी और सभी गाउं-गाउं के महले के एक जगह एक अध्यों करके और फिर दोरने जाते थे हम लोग एक बांध है कोशी का तो वहां प तो वह युवा है और युवा का उल्टा होता है वाई यू तो उनकी जो रफ्तार होती है उनको थोड़ा पहचान करनी की आविश रकता है तो मैंने देखा कि बहुत वोजवान और वो जस्वी ते जस्वी है उनको मैं कंवर्ट किया और आज कई ऐसे बच्चे हैं हमारे स सिवीर अगर हम लोग कहीं भी किसी भी तरह से एरेंज करें तो उसमें मतलब अगर मैं समझता हूं कि अगर कोई वर्ल्ड रेकर्ट हरी अगर उनके लिए ऐसा करता है तो आपकी सामती होगी और हम अपने देश-बासियों को एक ऐसा सुब्कामना देना चाहेंगे इसके मा चीन और बॉर्डर पर जोड़ाते हैं उन भाइवद्दू को मैं असमरान यह उनके ही नाम है वह जो भी है उनके लिए ही है और हम तो फिर न्यू चैनल में अभी तो तो हम चाहते हैं कि जो अभी हम रभी व्यूमेश जिहादी से बात किये और ही जो योग में अपना एक जिद्धान है उसको हम यूबाओं और जो हमारे नेक्स जनरेशन है वहां तक कैसे पहुंचाएं हो सकता है कि आप भी हमारा साथ जी हो सकता है कि हम भारत विश्व गुरू बने जिसमें आप लोगों का सबसे वराज़ा है जी बिलकुल और इनी सब्दों के साथ आज यही पर विराम दे नमस्कार तो जैसा कि अभी आपने वर्ल्ड रेकर्ड ब्रेकर सिर्शासन में रवी जहाजी से बारतालाप देखे मैं आसीज कुमार्जा सहयोगी राहुल कुमार्जा सुभरात्री